दोस्तों, frock ki cutting किस प्रकार करते हैं इसके बारे में बताएंगे। एक हमारी फ्रेंड है, उनको भी कटिंग और सिलाई दोनों एक साथ बताएंगे किस प्रकार से करना है। तो हम अपनी फ्रेंड को ये कटिंग दिखा रहे हैं और समझा रहे हैं और संग में आपको भी बताते चलेंगे। तो दोस्तों, ये हमारा कपड़ा है एक मीटर का। अब इसको हमने इस प्रकार से फोल्ड कर लिया है और हम इसको, ये डबल फोल्ड है तो इसको एक बार और फोल्ड कर लेते हैं इस प्रकार से। अब ये हमारे दोनों ऊपर की कोटी निकल आएंगी इसमें। बहुत ही अच्छी तरीके से हम आपको समझाते हुए चलेंगे। तो ये वाला पहले सामना बराबर हम कर लिया है। अब इसके बाद में यहाँ पर हम दबाव लमसम एक इंची के हिसाब से हमारी कर लिया है। अब यहाँ से हम लंबाई, हमको बारह इंच लंबाई रखना है तो यहाँ पे साढ़े बारह और पाँच इंची गले के लिए। अब ये दोनों मारिक हम कर लेते हैं इस हिसाब से। अब ये वाली गले वाली भी कर लेते हैं। अब यहाँ से हम दो इंच गला खोल लेंगे और यहाँ पे हम पाँच इंच कंधी। अब यहाँ पे हम लूजिंग रखेंगे क्योंकि यहाँ पे हम प्लेटें डालेंगे तो यहाँ पर लमसम साढ़े आठ, साढ़े आठ का निशान इस प्रकार से लगा लिया है। अब हम पहले गले को इस प्रकार मार्किंग करेंगे, फिर हम कंधी को, फिर हम सामना को, फिर संग में हम दूसरी कटिंग के बारे में बताते भी चलेंगे। ये जैसे हमने मार्क किया है, अगर आपको वो वाली बनाना है तिरछा वाली तो इस हिसाब से आप इस हिसाब से ले सकते हैं। इसमें हम फिलहाल चुनटे डालेंगे तो इस हिसाब से नहीं, हम इस हिसाब से कटिंग कर रहे हैं। तो इसको हम गोलाई कर लिया है। अब इसके बाद में ये कटिंग कर देते हैं। ये हमारी कोटी की कटिंग हो चुकी है। अब इसमें हम आपको बताएंगे किस प्रकार से। अब इसको लमसम चार इंची इस प्रकार से गले को खोल लेंगे और गला को खोलने में हम पहले ऊपर से कम करेंगे और नीचे को हम इस हिसाब से बढ़ा देंगे जिससे हमारा गला ना उतरे। हम आपको दिखा देते हैं इस हिसाब से, आप देख लीजिएगा। ये ऊपर वाला गला हमारा कम है, ठीक, नीचे का गहराई है, तो ये गला आपका भगेगा नहीं इधर उधर। तो इसी हिसाब से आप कटिंग करोगे। अब जैसे ज़्यादा ऊपर रखोगे तो ये भगेगा। अब ये भागने वाला गला नहीं है। इसी प्रकार से आप गले को कटिंग कर सकते हैं, ये नहीं भगेगा। हाँ, ये नहीं भगेगा, ये हम आपको बता रहे हैं। दोस्तों, एक बात और बता देते हैं, हम आवाज़ उनकी नहीं डाली है, अपनी डाली है। अब इसके बाद में हम यहाँ पर बैक गला है तो यहाँ पर हम एक इंची, पहले यहाँ पे दो इंची, फिर यहाँ से एक इंची गहरान और इस हिसाब से मार्किंग। अब इसको भी कट कर देते हैं। अब इसमें हमको चैन डालना है, चैन यानी जिप। तो देख लीजिएगा, यहाँ से हम आपको बता देते हैं किस प्रकार से डालना है। तो यहाँ से हम लमसम छः इंच, साढ़े छः, सात जो भी लगाना चाहें, हम साढ़े छः इंच लगाएंगे इसको। ये साढ़े छः इंच का होगा। अब इसको हम सीधे बीच से मार्क कर लिया है। अब इसको हम कट कर लेते हैं। यहाँ पे जिप हम कॉलर जैसे बता रहे हैं, कॉलर लगाओगे पहले तब ये जिप लग जाए लग जाएगी आपकी। हाँ हाँ ये वाली ये जो जिप है इसको आप यहाँ तक अभी बताएंगे हम आपको। यहाँ से इस प्रकार से हम खोल लिया है साढ़े छः इंच। अब यहाँ पे हम जब जिप रखेंगे, कॉलर बनाएंगे इस हिसाब से, अगर बकरम डालकर बनाओगे तब भी आपको बहुत अच्छा बनेगा। फ़िलहाल इस हिसाब से, और इसको हम इस हिसाब से मोड़ लेंगे ये, और इसके बाद में नीचे हम जिप रख लेंगे तो ये बिल्कुल सिलाई हमारी लग जाएगी। आप कॉलर नहीं डालना चाहते हैं तब भी हम बताएंगे, आप कपड़ा लगा कर भी बना सकते हैं। इस हिसाब से इसको हमने बराबर कर लिया। और यहाँ से अगर ये प्लेट आ भी जाए तो कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे, इस हिसाब से तब भी इसमें आप जिप अच्छी तरीके से लगा लोगे। अब हम इसके नीचे का बॉटम काटते हैं जिसमें हम चुन्नट डालेंगे। अब इस कपड़े को हम इस प्रकार से, डबल है ये हमारा, ये फोल्ड किया फिर चार हिस्से हो गए। अब इसको हम लंबाई के हिसाब से लेंगे, जैसे कि आप देख सकते हैं जिधर हमारी ज़्यादा लंबाई है उस समय इस हिसाब से लेंगे, क्योंकि हमारी जितनी भी चुन्नटें पड़ेंगी उतना ही अच्छा दिखेगा। तो इस पे हम कोटी इस हिसाब से रख लेते हैं। आप देख लीजिए। अब यहाँ से लंबाई जैसे कि आपको छब्बीस सत्ताईस जो भी रखना है तो यहाँ से आप लंबाई रख सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पे सत्ताईस इंच लगाया है, ये छब्बीस इंच रह जाएगा। तो यहाँ पर भी सत्ताईस इंच यहाँ पे लगा लिया है। अब हमें करना क्या है, पहले हम इसको हल्का सा गहराई के हिसाब से कटिंग करेंगे। यहाँ से इसको बराबर कर लिया। अब इसको पहले हम गहराई के हिसाब से कटिंग करेंगे। हम आपको फिर से दिखा देते हैं। इधर से अगर आप रखोगे तो ये किनारी हम इधर ही से कटिंग करेंगे। अब यहाँ से हम लमसम दो इंच कम कर लिया इस हिसाब से। हाँ, यहाँ से लंबाई देख लो बढ़ जाएगी फ़िलहाल। अब ये हमने कटिंग कर लिया है। अब इसके बाद में ये वाला हिस्सा भी हमारा इसको बराबर कर लिया। अब यहाँ पे नोक हमारी निकली है ये वाली, इसको भी इस हिसाब से गहराई कर लिया है। अब ये हमारी हो चुकी है कटिंग। इस हिसाब से आप हल्का सा डाउन करके जब दो इंच काटोगे तो बहुत अच्छी तरीके से बनेगी। इसमें दो पल्ले हमारे हो जाएंगे, एक बैक में जाएगा एक सामना में आएगा। अब हमें करना क्या है, इसको हम इस हिसाब से रखा है। अब यहाँ से लंबाई आप कम ज़्यादा अभी भी कर सकते हैं, जैसे हम सत्ताईस बताया था तो यहाँ पर ये सत्ताईस इंच और यहाँ पर भी सत्ताईस इंच। अब इसको हम कट कर लिया है इस हिसाब से।
और ये कोटी हम इस प्रकार से खोल लेंगे। आपको हम बता रहे हैं कैसे प्लेट डालना है, हम अपने फ्रेंड को भी बता रहे हैं, आपको भी बता रहे हैं दोस्तों। अब इसमें हम ये पल्ला एक हटा दिया है, पहला पल्ला हम इस हिसाब से रखेंगे। और प्लेट आपको बता देते हैं कितने कितने डालना है, लमसम एक इंची के हिसाब से, क्योंकि इसके दो गुना कपड़ा है तो एक इंची के हिसाब से एक ये, फिर इस हिसाब से आप प्लेट डालना स्टार्ट करोगे इस हिसाब से। तो ये प्लेटें हमारी पड़ती रहेंगी इस हिसाब से। ये प्लेटें हो गई, इसी हिसाब से आप डालना। और इसी हिसाब से दोस्तों हमने इनको कटिंग बताया है। हाँ, इसमें गला आपको बनाना पड़ेगा और इसको हम हल्का सा इस हिसाब से सामना और बैक को हल्का सा गोलाई इसमें भी करना पड़ता है, तो ये हमने इस हिसाब से इसको भी गोलाई कर लिया है। तो फ्रेंड आप बता सकते हो आपको हमारा वीडियो कैसा लगा। अगर आपको कटिंग समझ में आई है दोस्तों तो आप हमें comment करके ज़रूर बता दें और लाइक भी कर दें। और इसी प्रकार से हम आपको सिलाई के बारे में बताएंगे ये किस हिसाब से बनना है, क्योंकि फ्रेंड हमारी सिलाई हमसे सीख रही तो हम आपको भी इसी हिसाब से सिखाते चलेंगे दोस्तों। तो हमारे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और comment में कुछ लिख कर बताएं कैसी का आपको कटिंग लगी है। इसी प्रकार से हम आपको दोस्तों हर चीज़ की कटिंग, चाहे वो फ्राक हो, हर चीज़ की ए टू जेड सिलाई के बारे में बताएंगे दोस्तों। लेडीज़ जेंट्स दोनों हम बताएंगे आपको।